जम्मू में पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के नेताओं व कार्यकर्ताओं द्वारा प्रदेश सरकार के दोहरे मापदंड को लेकर नारेबाजी कर विरोध प्रदर्शन किया गया। प्रदेश सरकार द्वारा एक बार फिर पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती को नजरबंद कर दिया गया है। पीडीपी नेताओं ने आरोप लगाया कि सिर्फ पीडीपी पार्टी पर ही एक तरफा कार्रवाई की जा रही है, बाकी राजनीतिक दल लगातार रैलियां कर रहे हैं। हर वक्त सुरक्षा का हवाला देकर पीडीपी की रैलियों को इजाजत नहीं मिल रही और हर दूसरे दिन हमारी नेता को नजरबंद कर दिया जाता है। ये सरासर लोकतंत्र की हत्या है।
आज का जो जो पीसफुली प्रोटेस्ट हमने रखा था ऑफिस के बाहर ही, वो सिर्फ इसलिए रखा था कि मैडम को कल वहाँ पर प्रोग्राम यूथ का नहीं करने दिया गया और जो नौजवान वहाँ आना चाहते थे, बात सुनना चाहते थे, जो पॉलिटिकल जो प्रोसेस है उसको शुरू करना चाहते थे, डेमोक्रेसी को ज़िंदा रखना चाहते थे, तो ऐसे लोगों के क्या उम्मीद कर सकते हैं हम कि एलजी साहब और उनकी जो पूरी एडमिनिस्ट्रेशन है महबूबा जी मुफ्ती जी को बोलने नहीं देना चाहती। लोगों को कहते हैं कि डेमोक्रेसी को ज़िंदा रखने के लिए ही बात की चात की, की जाती है। अगर डेमोक्रेसी को एक तरफ एलजी साहब कहते हैं मैंने सबको फ्री हैंड दे रखा है, यहाँ पॉलिटिकल प्रोग्राम हो सकते हैं, मीटिंगें हो सकती हैं, जलसा हो सकता है, धरने हो सकते हैं, तो कल जो हुआ वो क्या हुआ, वो क्या था? ये तो पॉलिटिकल पार्टियों का और पॉलिटिकल जो लीडर्स हैं उनको गला दबाने की बात की गई कि आप कहीं भी नहीं जा सकते, आप अंदर रह सकते हैं, आपको कोई बात करने नहीं देंगे हम। तो ये कहाँ की डेमोक्रेसी है? तो मैं ये कहना चाहता हूँ एलजी साहब से लेकर प्राइम मिनिस्टर साहब तक, एक तरफ तो आप बात करते हो डायलॉग की, एक तरफ तो बात करते हो बातचीत करो, एक तरफ तो कहते हो पॉलिटिकल प्रोसेस शुरू करो, और दूसरी तरफ आप पॉलिटिकल जो प्रोग्राम है उसके प्रोग्राम्स हैं उसको अलाउ नहीं करते हो, तो कैसे चलेगा?
कहीं ऐसा तो नहीं महबूबा पर इसलिए रोका।
मेरे साथियों, मैंने आपको थोड़े दिन पहले भी एक बात की थी, अगर जो दिल्ली को सूट करता है तो वो सुनेंगे, अगर नहीं करता है तो वो लोग हमें अपने घरों में ही नज़रबंद कर देंगे। ऐसे चलेगा क्या? लोगों की आवाज़ को बंद करेंगे? ऐसा नहीं होना चाहिए। इससे ये महसूस होता है कि जो पॉलिटिकल प्रोसेस शुरू होने से पहले ही ख़त्म हो जाएगा और डेमोक्रेसी का गला घोट दिया जाएगा।
Bureau report, JLK media, Jammu.
For more updates, do subscribe our YouTube channel and don't forget to hit the bell notification icon. And if you are watching this video on Facebook, do follow our Facebook page.